हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल आज हम बनाएंगे बिहारी फिश करी ये मेरी मॉम की रेसिपी है इसके लिए हम एक किलो फिश लेंगे और उसमें फिर आधा टी स्पून सॉल्ट डालेंगे उसके बाद हम इसमें आधा टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और फिर इसमें आधा टी स्पून मिर्च पाउडर डालेंगे अब इन सभी चीजों को फिश में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फिश को आधे गंटे के लिए मैरिनेट करेंगे फिश करी में हम थोड़ी सी फूल गोवी भी डालेंगे इसको डालने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है इसके लिए हमें चाहिए 200 ग्राम फूल गोवी छोटे टुकडों में कटीवी इसके लिए हमें चाहिए एक टमाटर एक टीस्पून सरसो और चार लसन की कली इसके अलावा हमें चाहिए एक टीस्पून धन्या और एक टीस्पून जीरा अब हम किसी ब्लेंडर में धन्या, जीरा, सरसो और टमाटर को काट कर डालेंगे फिर हम इसमें लेसन डालेंगे और उसके बाद आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून मिर्च पाउडर डालेंगे और फिर ब्लेंडर में इसका एक स्मूद पेस्ट बनाएंगे अगर आपके पास सिलबटा है और अगर आप इसको सिलबटे में पीस कर बनाएंगे तो इसका टेस्ट और भी जादा अच्छा आएगा इन सभी चीजों का हमें एक स्मूध पेस्ट बनाना है अब हम किसी कड़ाई में कुकिंग ओल लेंगे ट्रडिशनली इसको मस्टर्ड ओल में बनाया जाता है पर आप कोई भी कुकिंग ओल यूज कर सकते हैं जब तेल अच्छी तरह से गरम हो जाए उसके बाद जो हमने फिश मैरिनेट करके रखी थी वो इस कड़ाई में डाल देंगे ध्यान रखेगा कि फिश डालने से पहले तेल अच्छी तरह से गरम होना चाहिए वरना जब आप फिश टालेंगे तो कड़ाई में चिपक जाएगी हमें फिश को डीप फ्राई करना है जब फिश एक तरफ से पक जाए तो हम इसको पलट देंगे हमें फिश को मीडियम फ्लेम पे दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है जब फिश दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसको किसी पलेट में निकाल कर साइड में रख लेंगे इसी तरह हम सारे फिश के जो पीस हैं उनको फ्राइ करेंगे फिश फ्राइ करने के बाद कड़ाई में जो तेल बचा है उसी में हम अपने गोबी के सारे टुकडों को डालेंगे गोबी ऑप्शनल है अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं मगर गोबी डालने से फिश करी का टेस्ट और बढ़ जाता है गोबी को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे और उसके बाद हम किसी प्लेट में इसको निकाल कर साइड में रख लेंगे अब हमें फिश करी में तड़का लगाने के लिए दो तेज पत्ता और एक टी स्पून पंच फोरन चाहिए फिश और गोबी फ्राइ करने के बाद जो ओल बचा है उसी में हम इस तेज पत्ता और पंच फोरन को डालेंगे उसके बाद जो हमने ब्लेंडर में पेस्ट बना कर रखा था उसको कड़ाई में डालेंगे और सभी चीजों को एक बार अच्छी तरह से स्टर करेंगे अब हम इसमें अपने स्वादा नुसार नमक डालेंगे और इसको एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब इस मसाले को हमें मीडियम फ्लेम पे पकाना है और हम बीच बीच में इसको stir करते रहेंगे अब हमें इसको तब तक पकाना है जब तक की जो तेल है वो मसाले से अलग ना दिखाई देने लगे उसके बाद हम इसमें एक चोथाई कप पानी डालेंगे और उसको mix करेंगे इसको अब हम एक मिनट और पकाएंगे उसके बाद जो हमने गोबी के पीस फ्राइ करके रखे थे वो इसमें डालेंगे और सभी चीजों को अच्छी तरह से stir करेंगे उसके बाद हम इस गोबी को इस मसाले में दो मिनट तक मीडियम हीट पर पकाएंगे गोबी को दो मिनट इस मसाले में पकाने के बाद इसमें हम 500 एमल पानी डालेंगे और सभी चीजों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि ग्रेवी में एक उबाल ना आ जाए जब ग्रेवी अच्छी तरह से बॉयल हो जाए उसके बाद हमने जो फिश के पीस फ्राइ करके रखे दे वो इस ग्रेवी में डाल देंगे अब हम कडाई को ढग देंगे और दस मिनट तक इसको स्लो फ्लेम पे पकाएंगे दस मिनट बाद हम धक्कन हटाएंगे और कटी हुई धनिया पत्ता इसके अंदर डालेंगे और सभी चीजों को एक बार स्टर करेंगे बिहारी फिश करी अब खाने के लिए बिल्कुल रेडी है इसको आप होट राइस के साथ सर्व करें अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल करेंगे